दोस्तों असकार मायरवास फ़ले स्रेनम आपका स्वागत है मैं उराज किसुर आज हमें चुन्वताएंगे कि इसे बिजनस आइगा के बारे में जिस्वो करके आप महीना में कम से कम डेर से 2,00,00 रुपया अराम से कहा सकते हैं तो दोस्तों आपको हम इस बिजनस क्या है इस सब्सक्राइब करेंगे इसके लिए कौन-कौन से लाइसेंस बनवाना होगा जिस सब हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपको एक बात बदा दे कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब क हैं तो वीडियो के नीचे डेटर कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा उसे क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले ताकि हम जो भी डालेंगे उसका नोटिफिकर्शन आपके पास पहुंच जाएगा तो दोस्तों यह बिजनस है थर्माकॉल का प्लेट थाली और डोना बनाने का यानि प्लेट ठाली और डोना हम बनाएंगे जिससे पेपर का बनाते थे इसी तरह से जो है मसीन के माध्यम से यह बनाएंगे और उसे मार्केटिंग करेंगे जहां तक बात है मसीन की तो मसीन इसमें दो तरह के आते हैं एक सेमी अटोमेटिक मसीन होता है और दूसरा फुल प्रोडक्शन हो जाता है तो दोस्तों आपको यह तो हो गया आपको प्रोडक्शन मसीन यानि इससे आप प्रोडक्शन करेंगे तयार करेंगे प्लेट डोना या फिर जो भी आप तयार करना चाहते हैं जिस तरह का प्रोड़क्ट आप तयार करना चाहते हैं वो और दूसर आपको cutting machine लेना होगा, उसका cutting करने के लिए, यानि इसमें cutting नहीं किया जाता है, इसमें product तयार होगा, जो भी आप चीज बनाना चाहते हैं, वो तयार होगा, और दूसरे machine में आपको cutting होगा, तो चल लिए, अब भी आपको process बता देते हैं, किस तरह से production किया जाता है, दोस्त किया जाता है, आप जो भी धー screen पे देख रहा हैं, यह सेwhile aromatic है, तो इसमें देख़ें किस production किया जाता है, यह जो white colour का आप आप देख रहा है, यही इससे прошem면 द्येखनों jae hyi पार्ट है कि उसको नीचा दिया जाता है ताकि व जो उसमें दवा जाता है शहीश को में सब्सक्राइब को अन्सकें करते हैं उसकें दुसरा आता है उसकें उपराण ऐसके प्लीट या पर डोना या पिर जो भी चीज आप बनाना चाहते हैं वो तयार हो जाता है तो इसी तरह से जो है इसका प्रोडक्शन इसमें किया जाता है अब यह यहां पर तयार हो जाता है तो अब इससे कटिंग करना है कटिंग करने के लिए आपको दूसरी मशीन के जरूत होगी इसमें प्रोडक्शन होता है तो कटिंग आपको दूसरा मशीन पर करना होगा तो चलिए अब आपको कटिंग मशीन पर ले चलते हैं और वहां कटिंग करके बताते हैं किस तरह से इसका कटिंग किया जाता है दोस्तों कि यह कटिंग मशीन इसमें इस तरह से लगा दिया जाता है और लगाने के बाद जो है उस मशीन में sit कर दिया जाता है जब sit करते हैं मशीन को on करते हैं तो automatically जो है यह इस side से दूसरी side यानि इस side से दाए से बाएं और जीसा के आप देख रहे हैं चले आता है और automatically जो है इसमें जो हम डाले हैं वो कर जाता है आप एक साथ दो तीन ठोद डाल के और काट सकते हैं इस मशीन से देखिए अब यह जो है कर चुका है अब इसे आप packaging करके और marketing कर सकते हैं तो दोस्तों यह कातना भी कोई बड़ी बात नहीं है बहुत ही simple है मशीन को कोई भी मशी जिससे हम किये हैं तयार किये हैं वो भी मशीन को कोई भी operate कर सकता है तो दोस्तों यह बहुत ही simple है जिससे कि आप देखिए इस तरह से हम set कर दिये और इस side से लगा रहा है और इसके बाद जब मशीन को on करते हैं तो इस side से दूसरी side चल जाता है यानि किसी भी side से आप इस roll डाल दिया जाता है उस side से z कर दिया जाता है और इस machine को जब operate कर दिया जाता है यानि on कर दिया जाता है तो automatically जो है यह तयार होने लगता है जैसा कि आप देख रहे हैं यह machine automatically जो है production कर रही है इसमें किसी भी labor की जड़त नहीं है यानि इसको गिराने या फिर उठाने के लिए उस machine में जैसे कि आपने देखा से me automatic machine में उसमें लगाने के लिए एक stop की जड़त होती थी उसमें लगाया जाता था इसके बाद फिर उसको बारवार करना परता था उससे बारवार निकालना परता था लेकिन इसमें कुछ भी इस्टा नहीं है इसमें आप सिर्फ एक निकालके और आप जो है जैसे कि हमने आपको बताया थे, cutting machine में काटना कैंगे कैसे तो उसी तरह से जो है आप उस भी मजीन में set कीजिए और इसको जो है, cutting कीजिए इसमें बहुत ही ज्यादा production आप कर पाएंगे उसके comparison में बहुत ज्यादा production आप कर पाएंगे इसमें manually कम काम करना परता है उसमें semi-automatic machine में manually ज्यादा काम करना परता है तो दोस्तो आप जो चाहें ले सकते हैं आप अपने budget के अनुचार इसका price लगभग 5 लाग से उपर है और semi-automatic machine का जो है price लगभग 2 लाग से उपर है setting 2 लाग है अलग अलग तरह का machine market में available है आप जो चाहें ले सकते हैं उसके quality के उपर depend करता है उसका price दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं कि इसमें total कितना invest करना पड़ेगा दोस्तो जहां तक बात है investment की तो investment आपके unit के according करना पड़ेगा अगर आप small unit लगाना चाहते हैं तो लगभग 2 लाग का semi-automatic machine आता है इसके बाद transportation expenses होगा इसके बाद GST लगएगा लगभग आपको total जो है अड़ाई लाग के आसपास invest हो जाएगा और अगर आप large unit लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 5 लाग से उपर का machine लेना होगा और इसके बाद उसी तरह से transportation expense इसके बाद GST, installation expense यह सब लगभग अगर आप large unit लगाना चाहते हैं तो लगभग आपको 6 लाग रुपया invest हो जाता है दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कि इससे profit कितना कर सकते हैं profit report के मादम से हम आपको बता रहे हैं तो दोस्तों इससे पहले आपको बता देते हैं कि इसका selling price क्या है market में तो देखिए इसके लिए हम इंडिया माट पे आए हुए इंडिया माट जो है एक website है जहां जो है मल या फिर कोई भी product supply करे वाते हैं या फिर खायते हैं तो देखिए यहां पर देखिए यहां जो supplier है disposal thermacore plant जो है देखिए यह त्यर रुपय परपी使 sales कर रहे है इसी तरह से देखिए यहा नीचा दो रूपया पर पीश सेल कर रहा है इसी तरह से चार रूपया पर पीश सेल कर रहा है तो इसी तरह से अगर आप भी करेंगे तो माल लेते हैं कम से कम आपका दो रूपया पर पीश सेल होगा अच्छा कॉयलिटी का तो दो रूपया purpose अगर sell होता है तो इसके basis पे हम आपको profit report बताने जा रहे हैं तो दोस्तो यह है आपका profit report यानि project report इसमें जो है आपको हम बताएंगे कि कितना production करेंगे एक महिना में और कितना profit आप इसे कर सकते हैं दोस्तो देखिए आप total number of plate in 1 kg raw material यानि 1 kg इसका raw material होता है उससे 140 piece जो है plate बनता है या फिर थाली बनता है वो size की according होता है अगर आप छोटा size का बनाएंगे तो ज्यादा होगा अगर बड़ा size का बनाएंगे तो 140 piece होता है तो total expense is 1 kg 1 kg production करने में total खर्चा होता है 135 रुपिया का इसका raw material आता है और 10 रुपिया lever और electricity लगभग आपको जो है 145 रुपिया इसमें invest हो जाता है 1 kg production करने में तो selling price इसका है market में 2 रुपिया purpose हम आपको पहले बता चुके हैं कि कैसे sell हो रहा है तो 2 रुपिया purpose माल लेते हैं तो total selling price of 1 kg production 1 kg production का total selling price कितना होगा 1 kg 1 kg में 140 पीस होता है और 1 पीस का जो है 2 रुपिया है तो इस तरह से 1 kg का यानि 140 पीस का हो जाएगा 280 रुपिया यानि 1 kg का production अगर आप करेंगे तो उसका selling price होगा 280 रुपिया और आपको invest हुआ उसमें 145 रुपिया तो profit 1 kg पे कितना होगा 280 total selling price और minus इसमें जो cost लगा वो तो 145 रुपिया लगा है तो लगभग आपको 135 रुपिया इसमें profit हो जाता है 1 kg में और 1 घंटा में आप 7 kg production कर सकते हैं total production 1 hour एक घंटा में आप 7 kg production कर सकते हैं तो 1 kg में 135 रुपिया होता है तो 7 kg में इसको 7 से 135 से गुना करेंगे तो हो जाएगा यानि एक घंटा का profit तो देखिए अब आपको बता देते हैं total production in one day एक दिन में आप कितना production कर पाएंगे एक घंटा में 7 kg होता है और एक दिन में माल लेते हम आठ घंटा काम करेंगे तो 8 को साथ से multiply करेंगे तो 56 kg यानि 56 kg आप एक दिन में production कर पाएंगे और 1 kg पे आपको profit होता है 135 रुपिया तो 56 kg पे profit कितना होगा total profit on 56 kg यानि one day एक दिन का जो production होगा उसका तो 56 गुने जो है 135 तो 7560 रुपिया 7560 रुपिया जो है आपको इसे profit होता है तो एक दिन का profit in 30 days यानि एक महिना का profit कितना होगा 30 दिन माल लेते हैं आप काम करते हैं 8-8 घंटा करके तो 7560 से multiply करेंगे इसका तो 2,26,800 होता है यानि आप एक महिना में अगर आप 8 घंटा पर डे काम करते हैं तो 2,26,800 profit कर सकते हैं इसी में माल लेजिए जो है आप मार्केटिंग में ज़्यादा एक्पेंस करेंगे जैसे माल लेजिए एक ठो नहीं दो ठोलर के को रखेंगे मार्केटिंग करने के लिए तो मार्केटिंग में थोड़ा हो सकता है दिकत होगा तो दिकत होगा नहीं मार्केटिंग कैसे कीजिए यह ढकू साओ बात करेंगे रिटेलर जो है उनसे बात करेंगे वह रेजिटर के लोग और उनको देंगे अपना प्रम्ड़क्ट जो मेरा प्र मैं में मुम और यूंसे जाएक मार्ट पे जो supplier लोग register करवाए हुए हैं इसी तरह से आप भी इस पर register करवा लिजिए इंडिया मार्ट पे शुलेखा.com पे इस तरह से जो है ट्रेड इंडिया.com है यह सब पे जो है आप register करवा लिजिए और आप भी एक supplier के रूप में यह supply कर सकते हैं तो इसका marketing करना बहु ज़्यादा बड़ी बात नहीं है तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं इसकी license कि दोस्तों license अगर आप small unit पे काम करना चाहते हैं तो किसी भी तरह की आपके license परनाने की जोड़त नहीं है सिर्फ आप जो है उद्योग अधार है भाहसरकार की एक योजिना है जिसमें register करव आना होगा तो इसके लिए आप अपने नजदी की किसी CA से help ले सकते हैं मदस ले सकते हैं उनको बोलिए जो हम ये company खोलना चाहते हैं अलग-अलग रिश्रिक का जो है अलग-अलग process होता है तो आप वहाँ आप अपने area में search कर लिजिए कौन CA है या फिर accountant जिसको बोलते है उनसे contact करके और ये license बनवा लिजिए और अपना काम start कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक किजिए अपने दोस्तों के साथ share किजिए और मेरे चैनल को subscribe दुऽ कि आपको ये जार ँड़ियो फो ये वीडियोम कि आंग हो फो बार मेरे चैनल को ये वीडियोम नवा संद आया होref Francisco